Redmi 10 versus Redmi Note 11 PUBG New State battery drain test 100 to 0%। तो गाइस आज मैं स्पेशली इस Redmi के Redmi 10 और इस Redmi Note 11 में PUBG New State का एक बैटरी ड्रेन टेस्ट का टॉपिक कवर करने वाला हूँ और चेक करते हैं कि अगर आप इन दोनों ही स्मार्टफोन्स में PUBG New State game को प्ले करते हैं तो ऐसे में ये Redmi 10 और Redmi Note 11 आपको कितने आवर्स तक का बैटरी बैकअप प्रोवाइड करते हैं। वैसे मैंने इन दोनों ही स्मार्टफोन्स को लेकर कई सारे टॉपिक्स कवर किए हैं। लास्ट टाइम मैंने इस Redmi 10 का अनबॉक्सिंग टॉपिक और इस Redmi Note 11 का भी अनबॉक्सिंग टॉपिक ऑलरेडी कवर किया है, तो अगर आपने वीडियो सेक्शंस में जाके चेकआउट नहीं किया है तो आप जाके चेकआउट कर लीजिए। साथ ही साथ मैंने इस दोनों स्मार्टफोन्स का साउंड टेस्ट का टॉपिक भी कवर किया है, कैमरा टेस्टिंग का भी टॉपिक कवर किया है और साथ ही साथ इन Redmi 10 में और Redmi Note 11 में इन दोनों स्मार्टफोन्स को कंपैरिजन बेसिस पे मैंने फ्री फायर मैक्स का भी बैटरी ड्रेन टेस्ट का टॉपिक कवर किया है। तो अगर आपने इन दोनों ही टॉपिक्स को चेकआउट नहीं किया है तो आप वीडियो सेक्शंस में जाके चेकआउट कर सकते हैं फ्री फायर मैक्स का बैटरी ड्रेन टेस्ट का टॉपिक इन दोनों ही स्मार्टफोन्स में। आज बारी है इस Redmi 10 और Redmi Note 11 में PUBG New State का बैटरी ड्रेन टेस्ट करने की और चेक करने की कि यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन्स 100 टू 0% ड्रेन होने के लिए कितना टाइम कंज्यूम करते हैं। तो ये जो Redmi 10 है इसमें जो बैटरी आता है वो है 5000 mAh का बैटरी आता है। सॉरी, इस Redmi 10 में आता है 6000 mAh का बैटरी और इस Redmi Note 11 में आता है 5000 mAh का बैटरी। तो चेक करना बनता है कि यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन्स ऑलमोस्ट मतलब सेम प्राइस टैग के हिसाब से मिलते हैं, दोनों का प्राइस रेंज ऑलमोस्ट सेम है और दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको अलग-अलग और भी वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। सो now let's checkout करते हैं दोनों ही स्मार्टफोन्स में PUBG New State का बैटरी ड्रेन टेस्ट। तो अभी यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन्स पूरा का पूरा 100% चार्ज, यहाँ पर ये जो Redmi 10 है ये भी पूरा 100% चार्ज है, you can see right here. और साथ ही साथ ये Redmi Note 11 भी पूरा का पूरा 100% चार्ज है। तो जो बैटरी ड्रेन टेस्ट मैं स्टार्ट करने वाला हूँ ये नियरली सेम टाइम पे दोनों को मैं स्टार्ट करने वाला हूँ और दोनों ही स्मार्टफोन्स में मैंने PUBG New State game को ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। तो अब यहाँ पर आप Redmi 10 और Redmi Note 11 में PUBG New State game को कौन से ग्राफिक्स सेटिंग्स पर आप प्ले करते हैं उसके ऊपर ही बैटरी का ड्रेन होना डिपेंड करता है। तो सबसे पहले आपको मैं इन दोनों ही स्मार्टफोन्स का तो गाइस सबसे पहले मैं आपको इस Redmi Note 11 का एंड Redmi 10 का एक ग्राफिक सेटिंग्स आपको बताता हूँ, because game में जो बैटरी का ड्रेन होना डिपेंड करता है कि आप एक्जैक्टली कौन से ग्राफिक सेटिंग्स पर आप गेम को प्ले करते हैं। तो यहाँ पर सेटिंग्स में जाऊँगा, पहला मैं आपको ग्राफिक सेटिंग्स बता रहा हूँ इस Redmi Note 11 का। तो जो गेम को मैं प्ले करने वाला हूँ वो बेसिकली हाईएस्ट ग्राफिक पे ही गेम को प्ले करूँगा, जिससे कि आपको एक्जैक्टली आइडिया आ जाए कि मैक्स लेवल पे कितना बैटरी ड्रेन होता है। तो उसके अलावा आप मीडियम क्वालिटी एंड then इसके बाद लो ग्राफिक्स पे भी आप इजीली एनालाइज कर पाएंगे। तो परफॉर्मेंस होगा यहाँ पर मैक्स, यानी कि मैक्स ग्राफिक्स यहाँ पर सपोर्ट कर रहा है Redmi Note 11 में। नहीं तो मोस्टली केसेस में जो अदर स्मार्टफोन्स होते हैं उनमें अल्ट्रा ही ऑप्शन सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर अल्ट्रा, एक्सट्रीम और मैक्स ये ऑप्शन इस Redmi Note 11 में सपोर्ट कर रहा है, लेकिन 90 FPS का जो सपोर्ट है PUBG New State में वो यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो उसके बाद यहाँ पर जो ग्राफिक सेटिंग्स होगा तो ऑटोमेटिकली डिफॉल्ट सेट होता है। तो यहाँ पर मैं मैक्स सेट कर रहा हूँ, तो मैक्स पे अगर मैं अल्ट्रा ग्राफिक सेट करूँगा तो यहाँ पर सपोर्ट नहीं करेगा। तो मैक्स पे जो डिफॉल्ट सेट होता है वो है मैक्स पे ग्राफिक लाइट सेट होगा। तो इसी परफॉर्मेंस मैक्स होगा और ग्राफिक्स यहाँ पर लाइट होगा। उसके बाद मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो ग्राफिक सेटिंग सेव हो चुका है। अब उसके बाद यहाँ पर चेकआउट करते हैं इस Redmi 10 का ग्राफिक सेटिंग्स। तो यहाँ पर मैं कौन से ग्राफिक सेटिंग्स पे प्ले करूँ वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर गया सेटिंग्स में एंड then इसके बाद यहाँ पर जो जो परफॉर्मेंस होगा वो होगा मैक्स लेवल पे एंड ग्राफिक होगा यहाँ पर लाइट लेवल पे। तो दैट्स इट। तो इस ग्राफिक सेटिंग्स और परफॉर्मेंस पर मैं entirely PUBG New State game को इस Redmi Note 11 and Redmi 10 में कंटिन्यूसली बेसिस पे प्ले करूंगा और चेक करते हैं कि एग्जैक्टली दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो बैटरी है 100 टू 0% ड्रेन होने के लिए कितना टाइम कंज्यूम करता है। एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए साथ में यहाँ पे मैं टाइमर भी सेट करूंगा जिससे कि आप एक्टिविटी को ईजिली तरीके से ट्रैक कर पाओ। सो नाउ यहाँ पर टाइमर स्टार्टेड है एंड नाउ लेट्स स्टार्ट करते हैं दोनों ही स्मार्टफोन्स का बैटरी ड्रेन टेस्ट 100 टू 0%। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं लैग चेकआउट करता हूँ कि कुछ इसमें लैग देखने को मिलता है कि नहीं। वैसा भी जो स्मार्टफोन है कम्प्लीटली न्यू है तो इसके अंदर ज़्यादातर लैग देखने को नहीं मिलेंगे, बट फिर भी एक बार मैं चेक करके आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा हल्के प्रोसेस से कर रहा हूँ, तो हल्के में आप इजीली जज कर सकते हो। तो ये Redmi 10 का है। तो फिलहाल अभी ये जो स्मार्टफोन है कम्प्लीटली न्यू है, इसलिए आपको इसमें कुछ लैग के चांसेस देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन जैसे जैसे आप इसके अंदर कुछ स्टोर करते जाओगे तो आपको धीरे धीरे कहीं ना कहीं अनकंफर्टेबल और अनलैगी का जो फीचर है वो आपको देखने को मिल जाएगा इन स्मार्टफोन्स में। तो फिलहाल मुझे यहाँ पर कहीं पर भी ऐसा अनकंफर्टेबल जैसा फीलिंग और मूवमेंट नहीं हो रहा है। ओके, लेट्स चेकआउट करते हैं Redmi Note 11 में। तो इसमें तो अभी तक गेम भी प्ले करना है मुझे। सो ना यहाँ पर भी थोड़ा सा इसका चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको स्मूथनेस लेवल पे कर रहा हूँ फिलहाल। सो, नहीं हो रहा है, थोड़ा सा फास्ट करता हूँ मैं। वैसे गाइस ये जो सिनेरियो है ये सारे स्मार्टफोन्स में ऐसे ही होता है, नए नए में आपको कुछ भी ऐसा लैग देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ, एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि लास्ट टाइम जब मैं Redmi Note 11 और Redmi 10 में जब मैं Free Fire Max का बैटरी ड्रेन टेस्ट करा था तो जो स्मूथनेस है वो मुझे Redmi Note 11 में थोड़ा ज़्यादा बेटर देखने को मिला। ओवरऑल मैं कंटिन्यूसली गेम को प्ले करता हूँ और आज भी मैं कंटिन्यूसली दोनों ही स्मार्टफोन्स में गेम को प्ले करने वाला हूँ। सो नाउ लेट्स स्टार्ट करते हैं और मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ बिकॉज फर्स्ट टाइम मैं इन Redmi Note 11 और Redmi 10 में इस PUBG New State का बैटरी ड्रेन टेस्ट कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो it's quite excited moment for me. तो यहाँ पर मैं कंटिन्यूसली अभी कुछ थ्री टू फोर आवर्स तक इसमें कंटिन्यूसली गेम को प्ले करूंगा और चेक करते हैं कि एग्जैक्टली बैटरी डेड होने के लिए कितना टाइम ये स्मार्टफोन्स कंज्यूम करता है। सो नाउ लेट्स स्टार्ट करते हैं PUBG New State का बैटरी ड्रेन टेस्ट इन दोनों ही स्मार्टफोन्स में। ये फोर आवर्स पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और लास्ट फोर आवर्स से कंटिन्यूसली इस Redmi 10 में और Redmi Note 11 में जो PUBG New State है उसका बैटरी ड्रेन टेस्ट कंटिन्यू है। तो दोनों स्मार्टफोन्स में मैं कंटिन्यूसली नॉन स्टॉप चार घंटे से PUBG New State का गेम प्ले कर रहा हूँ। और अभी यहाँ पर बात करूँ तो दोनों ही स्मार्टफोन्स में से जो Redmi Note 11 है ये स्मार्टफोन थोड़ा सा गर्म हो चुका है, यानी कि इसका हीटिंग थोड़ा ज़्यादा हो गया है as compare to Redmi 10 के कंपेयर में। बट ये दोनों भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, दोनों स्मार्टफोन गर्म हो चुके हैं। तो लेट्स देखते हैं अभी दोनों स्मार्टफोन्स का करंट बैटरी स्टेटस। तो यहाँ पर अभी मैं इसका जो टाइमर है स्टॉप कर लेता हूँ। Totally four hours two minutes complete हो चुके हैं। So now let's check it out the battery status.
तो फर्स्ट है Redmi Note 11, इसका जो करंट बैटरी स्टेटस है it's a 44%, you can see right here. तो टोटली इसने 56% बैटरी ड्रेन किया है लास्ट 4 आवर्स में। लास्ट 4 आवर्स में 56% बैटरी ड्रेन किया है, नॉट बैड। और अभी चेक करते हैं Redmi 10 का। तो Redmi 10 का जो करंट बैटरी स्टेटस है इट्स 52%, यानी कि इसने ऑलमोस्ट 48% बैटरी ड्रेन किया है। सो, जो Redmi 10 है इसका करंट बैटरी स्टेटस है 52% और Redmi Note 11 का करंट बैटरी स्टेटस है it's 43%। So not bad actually. अगर यहाँ पर Redmi 10 का जो बैटरी स्टेटस है ज़्यादा है as compare to this Redmi Note 11। The reason is that because Redmi 10 में 6000 एम एच का बैटरी आता है और Redmi Note 11 में 5000 एम एच का बैटरी आता है और दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो डिस्प्ले साइज़ है उसमें भी आपको ह्यूज डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब बात करूँ यहाँ पर गेमिंग के, अ, एक्सपीरियंस की, तो मुझे कौन से स्मार्टफोन में गेम खेलने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है। टू बी ऑनेस्ट Redmi 10 में मुझे गेम खेलने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है। The reason is that because इसका डिस्प्ले साइज़ बड़ा है और डिस्प्ले साइज़ भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है गेम प्ले के टाइम पे, बिकॉज जो खेलने का एक्सपीरियंस होता है वो ज़्यादा कन्वीनियंट होता है और ओवरऑल मज़ा भी आता है। बट फिर भी नॉट बैड, अभी भी दोनों ही स्मार्टफोन्स का बैटरी ऑलमोस्ट बाकी है। Redmi 10 का भी अभी बैटरी परसेंटेज 52% रिमेनिंग है और जो Redmi Note 11 है इसका भी 43% रिमेनिंग है। तो अभी भी यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन्स में बैटरी ड्रेन टेस्ट को मैं कंटिन्यू रखने वाला हूँ जब तक कि इन दोनों स्मार्टफोन्स का बैटरी पूरा का पूरा 0% ड्रेन ना हो जाए। तो फिर से यहाँ पर मैं टाइमर को स्टार्ट कर दिया मैंने and let's start the battery drain test once again. So now फिर से यहाँ पर मैं गेम को स्टार्ट करता हूँ। तो अभी चेक करते हैं कि ये दोनों ही स्मार्टफोन्स में से, अ, दोनों स्मार्टफोन 0% ड्रेन होने के लिए और कितना टाइम कंज्यूम करती है। आई गेस 4 आवर तो कंज्यूम कर लिया है, तो शायद 3 आवर्स और कंज्यूम कर ले, माइट भी पॉसिबल है, बट फिर भी चेक करते हैं। अब यहाँ पर जो गाइस एक और चीज़ है वो है ब्राइटनेस की। ब्राइटनेस भी मैटर करता है कि आप कितने ब्राइटनेस पर गेम को प्ले करते हैं, बिकॉज बैटरी का ड्रेन होने में ये भी चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पर ओवरऑल मैं दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो ब्राइटनेस रख रहा हूँ नियरली 50% एवरेज ब्राइटनेस लेवल है दोनों ही स्मार्टफोन्स का। सो फिर से स्टार्ट करते हैं दोनों ही स्मार्टफोन्स में बैटरी ड्रेन टेस्ट।
पर टोटली सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और लास्ट सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स से इस Redmi 10 में एंड Redmi Note 11 में कंटिन्यूसली बेसिस पे PUBG New State का गेम प्ले है। और अभी यहाँ पर जो स्मार्टफोन है, ये स्मार्टफोन की जो बैटरी है ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट ड्रेन होने आ चुकी है। तो लेट मी शो यू. तो यहाँ पर मेरे लेफ्ट साइड में है Redmi Note 11 and right side में है Redmi 10। तो सबसे पहले Redmi Note 11 का बैटरी मैं शो करता हूँ। तो यहाँ पर अभी इसका जो बैटरी है लास्ट का ओनली फोर परसेंट रिमेनिंग है। मैं फोर परसेंट पे ही गेम को स्टॉप कर रहा हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ कि ये थ्री या टू परसेंट के बीच में ही मोबाइल पूरा स्विच ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से मैं इसको यहीं पर ही स्टॉप कर रहा हूँ। तो यहाँ पर Redmi Note 11 का जो बैटरी है ये पूरा ड्रेन हो चुका है। इसने टोटली सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स का बैटरी बैकअप दिया है PUBG New State के बैटरी ड्रेन टेस्ट में। और जो Redmi Note 10 है इसका बैटरी अभी भी रिमेनिंग है, इसका जो बैटरी ऑलमोस्ट रिमेनिंग है ये अभी ट्वेल्व परसेंट रिमेनिंग है, यानी कि अभी भी इसको ड्रेन होने के लिए थर्टी मिनट्स और बाकी है। बट यहीं पर ही मैं बैटरी ड्रेन टेस्ट को स्टॉप कर रहा हूँ बिकॉज थर्टी मिनट से ज़्यादा ये यहाँ पे चलने वाला नहीं है। और इन द बेस ये कोई सोलो बेसिस पे नहीं, ये सोलो बेसिस पे नहीं था, ये कंपैरिजन बेसिस पे था कि एग्जैक्टली बैटरी कितने टाइम में कौन सा स्मार्टफोन सबसे पहले ज़ीरो परसेंट ड्रेन करता है। तो यहाँ पर Redmi Note 11 ने टोटली सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स का बैटरी बैकअप दिया है hundred to zero percent battery drain होने के लिए। और इस Redmi 10 ने टोटली सेवन आवर्स का बैटरी बैकअप देगा बिकॉज ये और एडिशनली थर्टी मिनट्स और रन करेगा, थर्टी मिनट्स से ज़्यादा और ये चलेगा नहीं बिकॉज ट्वेल्व परसेंट ही यहाँ पर बैटरी रिमेनिंग है। सो ओवरऑल ये था इस Redmi Note 11 versus Redmi 10 का एक PUBG New State का बैटरी ड्रेन टेस्ट हंड्रेड टू ज़ीरो परसेंट, जिसमें इन दोनों ही स्मार्टफोन्स ने Redmi Note 11 ने सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स का टाइम दिया बैटरी बैकअप, और Redmi Note eleven, sorry, Redmi 10 ने नियरली सेवन आवर्स का बैटरी बैकअप दिया है। सो दैट्स ऑल अबाउट। तो लास्ट टाइम मैंने गाइस इस दोनों ही स्मार्टफोन में कंपैरिजन बेसिस पे फ्री फायर मैक्स का बैटरी ड्रेन टेस्ट का टॉपिक कवर किया। तो अगर आपने टॉपिक चेकआउट नहीं किया है तो वीडियो सेक्शंस में जाके या तो वीडियो के डाउन साइड में उसका लिंक है फ्री फायर मैक्स का बैटरी ड्रेन टेस्ट का। इन दोनों ही स्मार्टफोन्स का दोनों टॉपिक को आप चेकआउट कर सकते हैं। सो, अब बात करते हैं कौन सा स्मार्टफोन में कंफर्टेबली मैं गेम को प्ले कर पा रहा था। वैसे दोनों ही स्मार्टफोन थोड़ा सा हीट कर रहे थे, यानी थर्टी परसेंट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से दोनों ही स्मार्टफोन हीट कर रहे थे। लेकिन जो खेलने का जो मैं मुझे मेन मज़ा आया गेम में, जो स्मूथनेस देखने को मिला वो Redmi Note 11 का देखने मिला as compare to this Redmi 10। और ये मेरे एक्सपीरियंस बेसिस के हिसाब से जिस तरीके से मैं, अ, सिक्स आवर्स में गेम को प्ले कर पाया। और दूसरी बात गाइस, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बैटरी बैकअप कम दिया है, राइट। तो ये डिपेंड करता है कि आप कितने ज़्यादा हाई ग्राफिक्स पे गेम को प्ले करते हैं। जितना ज़्यादा हाई ग्राफिक होगा उतना ज़्यादा जल्दी जल्दी बैटरी ड्रेन होगा, और जितना लो ग्राफिक पे अगर आप गेम को प्ले करते हैं तो उतना बैटरी बैकअप आपको ज़्यादा मिलता है। तो अगर यहीं पर मैं लो ग्राफिक में गेम को प्ले करता तो नियरली ये और वन आवर्स का बैटरी बैकअप एडिशनली प्रोवाइड करते थे। दैट्स इज ऑल अबाउट, बस ये डिफरेंस होता है। बट मैक्स लेवल पे टेस्ट करने से आप समझ जाते हैं कि एग्जैक्टली स्मार्टफोन कितना टाइम कंज्यूम करता है ज़ीरो परसेंट ड्रेन होने के लिए। So I hope like this information. कुछ भी अगर आपको डाउटिंग क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझे कमेंट सेक्शन में डाउन साइड में पूछ सकते हैं या तो इंस्टाग्राम पे आप पूछ सकते हैं।
Thanks for watching. तो ये था Redmi Note 11 versus Redmi 10 का एक PUBG New State का battery drain test 100 to 0%. Thanks for watching.